सीएम योगी जब से सत्ता में आए हैं तब से ही अपराधियों और माक्याओं पर तगड़ा आक्षिन लिया जा रहा है वो राज्ये जो एक समय पर अपराधों के लिए जाना जाता था वो आज अपराध मुक्त राज्ची के रूप में जाना जाता है आज के स्पेशल स्टोरी में बात करेंगे पुलीस मुटभेड और गौत असकरी के मामले के बारे में साथ ही बताएंगे ऐसे ही कुछ और मामलों के बारे में तो बिना देरी किये चली शुरुआत करते हैं तसकरों से बचाए 24 गौवन मुटभेड में पुलीस ने तीन को दबोचा यूपी पुलीस का चला जोरदार हंटर हिंदूों के प्रसिद धार्मिक केंदर मतुरा में गौत असकर अपनी करतूद से बाज नहीं आ रहे हैं वे लगतार पुलीस को चुनौती दे रहे हैं वहीं शुकरवार यानि के 29 मार्श 2024 की देर रात को गौव रक्षकों ने पुलीस के सहियोग से 24 गौव वन्षों को बचाया है इसके ठीक एक दिन पहले मतुरा पुलीस ने एंकाउंटर करके तीन गौव तसकरों को गिरफतार किया था उनके पैरों में गोली लगी थी दरसल शुकरवार की रात कुछ गौव रक्षकों को सूचना मिली कि एक बंद बॉडी कैंटर में गौव वन्ष को भर कर तसकरागरा से मेवात की तरफ ले जा रहे है ये भी कहा गया था कि छोटे से कैंटर में 24 गौव वन्ष को रखा गया है इसके बाद गौव रक्षकों की टीम ने पुलीस को सूचित किया और एक गाउ के समीप नाका लगाया इस दोरान आ रहे कैंटर को रोकने का प्रियास किया लेकिन तसकर कैंटर लेकर भागने लग देकर हडबडा गए और अंधेरे में सडक किनारे कैंटर छोड़ कर भाग गए इस दोरान पीछा कर रही गौव रक्षकों की टीम वहां पहुची और कैंटर में भरे चौबस गौव वन्ष को बरामत कर लिया पुलीस ने गौव तसकरों की तलाश की लेकिन अंधेरे का फ अंधर थाने में अज्यात गौव तसकरों के खिलाब शिकायत दर्च कराई गई है मतादे की गुरुवार यानि की 28 मार्च दो हजार चौबस की रात को गश्ती के दौरान वरसाना पुलीस की चरण पहाडी के पास गौव तसकरों से मुढभेड हो गई थी जब पुलीस ने तसकरों को रोकने की कोशिश की तो वे पुलीस पर फाइरिंग करने लगे इसके बाद पुलीस ने जवाबी फाइरिंग की जिसमें तीन तसकरों के पैर में गोली लगी मुटभेड में घायल हुए तसकरों की पहचान हरियाना के नुह निवासी, हनीफ, इर्शाद और जाहित के रूप में हुई है इन तीनों को पुलीस ने गिरफतार कर लिया है घायल तसकरों को इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया था इनके पास से दो तमंचा, एक सांट रोकार और दो गौवंच बरामत किये गए थे आपको बता दे कि ये इस तरह का कोई पहला मामला नहीं है बलकि ऐसे मामले पहले भी सामने आ चुके हैं चलिए उसके बारे भी आपको बताते हैं दरसल उत्तर प्रदेश पुलीस लगतार गौध तसकरों पर शिकन जाक कस रही है इसके बाद भी प्रदेश में गौध तसकरी नहीं रुक रही है सोमवार को महराज कंच नगर शेत्र के मुख्य चाराहे पर पुलीस और गौध तसकरों के बीच मुटभेड हो गई इस मुटभेड में पुलीस ने तीन तसकरों को घेर कर दबोज लिया सभी तसकर बिहार के रहने वाले हैं तसकरों की गाड़ी नाले में फसी आपको बता दे कि पूरा मामला महराज कंच नगर शेत्र के मुख्य चाराहे का है यहां सोमवार की देश शाम साड़े नौ बचे पुलीस गश्ट पर थी इस टीम में CEO जी प्रभारी महेंद्र यादव, स्वाट टीम प्रभारी योगेश सेंग, सर्वलान सेल प्रभारी उमेश यादव, शैलेंद्र तरपाथी शामिल थे इसी दौरान एक पिकप गाड़ी आते देख टीम ने रोकने का इशारा किया पुलीस टीम द्वारा हाथ दिखाने पर पशू तसकरों ने गाड़ी भगाते हुए फाइरिंग शिरू कर दी इस दौरान तसकरों की गाड़ी सड़क किनारे एक नाले में फस कही जहां गाड़ी से उतर कर तीनों तसकर फाइरिंग करते हुए भागने का प्रियास करने लगे पुलीस टीम ने घेरा बंदी कर तीनों ही गौध तसकरों को गिरफतार कर लिया इस दौरान वहाँ पहुची भीड ने गौध तसकरों की गाड़ी में जम कर तोड़ फोर की पुलीस ने क्या बताया वहीं इस पूरे मामले में एसीपी आतीश कुमार सिंग ने बताया कि नगर चौकी के सामने सोम बार की रात पशु तसकरों वह पुलीस के बीच मुट भेड हो गई थी यहां भागते समय तसकरों की गाड़ी एक नाले में फस कई पुलीस की घेरा बंदी देख सभी गौध तसकर भागने लगे इस दोरान गिरने से दो गौध तसकर गंभी रूप से घायल हो गए पुलीस ने तीनों ही आरोपियों को गिरफतार कर इलाज के लिए महराज गंजिला स्पताल में भरती कराया है इसके साथ ही सभी पर कानूनी कारवाई की जा रही है बिहार के रहने वाले हैं पशुत तसकर पुलीस के मताबिक मुढभेड में गिरफतार हुए तीनों पशुत तसकर बिहार के चंपारण के रहने वाले हैं तीनों का नाम रुस्तम, लाल बहादुर और शहा आलम है इन आरोपियों में से रुस्तम पुरंदरपूर थाने का most wanted अपराधी है बता दे कि भागने के दोरान रुस्तम और लाल बहादुर चोट लगने से गंभी रूप से घायल हो गए है वहीं यूपी के मेरट से भी ऐसा मामला सामने आ चुका है दरसल उत्तरप्रदेश पुलीस ने मेरट जिले के खरखोदा थाना शेतर में मुटभेड के बाद दो गौत असकरों को गिरफतार किया है एक पुलीस अधिकारी ने रविवार को ये जानकारी दी उन्होंने बताया कि मुटभेड के दोरान पैर में गोली लगने की वज़स से एक गौत असकर को अस्पताल में भरती कराया गया है जबकि तीन अन्य गौत असकर अंधेरे का फाइदा उठा कर भागने में कामियाब रहे उनकी गिरफतारी के प्रियास अभी किये जा रहे हैं वही मेरत के वरिष्ट पुलीस अधिक्षक SSP रोहित सेंग सजवान के मताबिक खरखोदा थाना पुलीस को रविवार तड़के मुखबीरों से सूचना मिली कि कुछ गौत असकर घौसीपूर गाओं के पास एक खाली प्लोट में बने चपर में गौकशी की घटना करने की फिराक में है उन्होंने बताया कि सूचना पर ततपरता से कारवाई करते हुए पुलीस टीम बताये स्थान पर पहुँची तो गौत असकर वहां से भागने लगे सच्जवान के अनुसार पुलीस टीम ने गौत असकरों की घेरा बंदी की जिसके बाद गोली बारी करने लगे उन्होंने बताया कि जवाबी गोली बारी में एक गौत असकर घायल हो गया पुलीस उसे और उसके एक साथी को गिरफतार करने में सफल रही गिरफतार किये गए गौत तसकरू के कबजे से एक मोटर साइकल, एक तमंचा, एक जिन्दा और एक खोखा कार्तूस, एक छूरा गौ मांस मांस काटने के उपकरन बरामत किये गए है उन्होंने बताया कि मुटभेड में घायल बदमाश की पहचान, शदाप और उसके गिरफतार साथी की पहचान आफताप के रूप में की गई है दोनों खरकोदा थाना शेतर के घौसीपूर के रहने वाले हैं सजवान के अनुसार मामले में खरकोदा थाने में हत्या के प्रियास गौवद अधिनियम और आंस आक्ट की प्रासंगिक धाराओं के तहट प्राथमी की दर्च की गई है सजवान के मताबिक घायल गौध तसकर को अस्पताल में भरती कराया गया है उन्होंने बताया कि तीन गौध तसकर अंधेरे का फाइदा उठा कर मौके से फरार हो गए पुलीस उन्हें गिरफतार करने की कोशिश में जुटी हुई है वही जहां एक तरफ गौध हत्या के मामले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं तो वही दूसरी तरफ ऐसे भी कई मामले सामने आ चुके हैं जहां गौध तसकरों ने खुद पुलीस थाने पहुचकर सीम योगी और एनकाउंटर के डर से सरेंडर किया है चलिए ऐसे ही कुछ मामलों के बारे में आपको बताते हैं और उनसे आपको रूबरू कराते हैं साहब साहब हमें गिरफतार कर लीजिए हम गौध तसकर हैं और पुलीस हमारे पीछे पड़ी हुई है हमें डर है कि पुलीस मुटभेड में हमें गोली मार कर खायल ना कर दे हमारे खिला गौत असकरी का मुकदमा दर्च है फविश्य में इस तरह का अपराद हम नहीं करेंगे इस बार माफ कर दीजिए ये सुनकर इंस्पेक्टर दिनेश कुमार चिकारा और थाने में मौचूद पुलीस कर्मी और फरियादी दंग रहे गए इंस्पेक्टर के कहने पर पुलीस ने दोनों से पूछताच की और गिरफतार कर हवालात में बंद कर दिया पराद चल रहे थे आरोपी उत्तर प्रदेश में आजकर पुलीस का इकबाल जागा हुआ है देहशत के कारण बदमा के जंगल में एक महीने पहले कुछ गौवंश बंदे मिले थे सूचना के बाद पुलीस ने गौवंश को मुक्त कर दिया था मुकदमा दर्चकर पुलीस की विवेचना शुरू हुई तो सात आरोपियों के नाम सामने आये जिसमें से पुलीस ने पुरकान गुलफाम असमा रिजवान महरदीन और नावेत को गिरफतार कर चेल भेज दिया था चबकि एकराम पुत्र नूरा और रिजवान पुत्र नसीर निवासी फौलात नगर परार चल रहे थे नहीं करेंगे अपराग पुलीस के डर से दोनों आरोपी हाथ उठा कर दो घट थाने पहुँचे और थाने में घुसते ही दोनों ने हाथ उठा लिया दोनों आरोपियों ने कहा कि हमारे खिलाफ गौत तसकरी का मुकदमा दर्च है हमें गिरफतार कर लीजिए पुलीस पूचताच कर मुकदमा देखा और दोनों को गिरफतार कर लिया खैर ऐसे ही कई मामले हैं जो सामने आ चुके हैं पर आपको बता दे कि सीएम योगी और यूपी पुलीस भी ऐसे मामलों पर तगड़ा आक्शन लेती है ताकि ऐसे मामलों पर लगाम लगाई जा सके ताकि ऐसे गुनहा को अंजाम देने से पहले अपराधी हजार बार सोचे इस पेशल स्टोरी में आज के लिए बस इतना ही बाकि तमाम खबरों के लिए देखते रहे कापिटल टीवी उत्तर प्रदेश और आप अपनी राय हमें कमेंट कर बताना ना भूले नमस्कार